नमस्कार किसान साथियों, स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल Kisan Express में। किसान साथियों, आज की वीडियो में बात करेंगे धान में लगने वाले रोग शीत ब्लाइट के बारे में। आज की वीडियो में आपको बताएंगे शीत ब्लाइट किन कारणों से होता है, हमारी फसल में कितना नुकसान कर सकता है, उसकी पहचान किस प्रकार कर सकते हैं और उसकी रोकथाम किस प्रकार की जा सकती है। तो आप इस वीडियो को अंत तक देखें। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना न भूलें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। किसान साथियों, अगर बात की जाए शीत ब्लाइट की या धान की खेती की, तो धान के अंदर जितने भी रोग लगते हैं उनमें से नब्बे से पचानवे प्रतिशत जो रोग हैं वो फंगस के कारण होते हैं। अगर बात की जाए शीत ब्लाइट की, तो सबसे पहले बात करते हैं शीत ब्लाइट की पहचान किस प्रकार की जा सकती है। किसान साथियों, जो शीत ब्लाइट रोग है इसके नाम से ही प्रतीत होता है, जो शीत का मतलब होता है तना, इसको हम tana galan Rog भी बोलते हैं। यह रोग आपके जो धान का पौधा है उसके तने के अंदर पाया जाता है। ये जीरो से चार इंच का जो आपका धान का जो तना होता है उसके अंदर ये आपको देखने को मिलेगा। इसके अंदर क्या होता है, जो तना है धान का गल जाता है, उसके ऊपर कुछ इस प्रकार के भूरे रंग के, काले रंग के, गहरे लाल रंग के या फिर चॉकलेट कलर के जो है धब्बे हो जाते हैं और जो तना है बिल्कुल गल जाता है। अगर बात की जाए आप उसकी पहचान किस प्रकार करोगे, तो पहला ये जो सिम्टम है हमने बताया उससे आप उसकी पहचान कर सकते हो। दूसरा, आप उस तने को आप सीधा खींच कर देखें, अगर वो बड़ी आसानी से बीच में से टूट जाए और वहाँ से जब भी आप उसको प्रेस करोगे तो उसमें से पानी निकलेगा और जो तना है बिल्कुल मल्लम बन जाएगा। इसका मतलब ये है कि आपके जो धान का खेत है उसके अंदर शीत ब्लाइट यानी कि तना गलन की जो समस्या है आ चुकी है। किसान साथियों, अब बात करते हैं इसका कारण क्या है। अगर कारण की बात की जाए तो ये एक फफूंद जनित रोग है, ये एक फंगस से होने वाला रोग है। इसका कारण ये होता है कि हम हमारी धान के अंदर लंबे समय तक ज़्यादा पानी का भराव कर लेते हैं तो उसके कारण जो तना है वो गलना शुरू हो जाता है। किसान साथियों, अगर बात की जाए तो हमें धान के शुरुआती ट्रांसप्लांट के शुरुआती पंद्रह से अठारह दिनों तक या बीस दिनों तक ही ज़्यादा पानी देना चाहिए, क्योंकि उस समय हमें उसके अंदर खरपतवार नाशक का प्रयोग करते हैं। उसके बाद जो पानी हमें सुखाना चाहिए। हमारे कुछ किसान साथी पानी नहीं सुखाते और तीन से चार इंच पानी खड़ा रखते हैं धान के अंदर, तो उसके कारण जो तना गलन की समस्या है आ जाती है। तना गलन की जो समस्या है, राइजोक्टोनिया सोलानी नाम का एक फंगस होता है उसके कारण होती है। ये फंगस जो है हमारे जो पौधा है उसके तनों के ऊपर अटैक करता है और उसको गला देता है। अब बात आती है ये फंगस तने को ही क्यों गलाता है। ए, कुछ हमारे जो किसान साथी है वो धान के अंदर पोटास का प्रयोग नहीं करते। पोटास की प्रयोग न करने के कारण जो हमारा धान का पौधा है उसके अंदर जो क्लोरोफिल होता है उसकी मात्रा कम हो जाती है, जिससे वो बैक्टीरिया है बहुत जल्दी अटैक करता है। सेकंड, कुछ हमारे किसान साथी नाइट्रोजन का बहुत ज़्यादा प्रयोग करते हैं, उसके कारण जो वो ए, हमारा फंगस होता है वो हमारे धान के पौधे के ऊपर अटैक करता है। इसलिए ट्रांसप्लांटिंग के दौरान या ट्रांसप्लांटिंग से पहले हमें पोटास का प्रयोग करना चाहिए और जो नाइट्रोजन है, नाइट्रोजन का एक उचित अनुपात में, उचित मात्रा में प्रयोग करना चाहिए। किसान साथियों, अगर बात की जाए जो हमारा मौसम है, मौसम के कारण भी जो हमारा तनागलन की समस्या है बढ़ जाती है, क्योंकि मानसून के मौसम में बारिश ज़्यादा हो, होती है और जो ह्यूमिडिटी है वो बढ़ जाती है। उसके कारण जो राइजोक बैक्टीरिया नाम का जो हमारा फंगस है वो एक्टिव हो जाता है और जो तनागलन की समस्या है वो बढ़ जाती है। किसान साथियों, अब बात करते हैं ये हमारी फसलों पर कितना नुकसान पहुंचाता है। ये हमारे जो धान के तने के अंदर हो जाता है और जड़ से जो भोजन हमारे पत्ते तक या फिर जो हमारे आगे जाकर जो बालियां तैयार होगी वहाँ तक प्रॉपर वे से नहीं पहुँच पाता, इसलिए धान के अंदर 35 से 50 परसेंट तक भी नुकसान हो सकता है। इसलिए समय रहते इस प्रकार का जो रोग है उसका निदान करना आवश्यक है। किसान साथियों, अब बात करते हैं इस रोग की रोकथाम आप किस प्रकार कर सकते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, अगर आपके जो धान का खेत है उसके अंदर अगर पानी खड़ा हो गया है तो सबसे पहले आप वो पानी सुखाएं। सबसे पहला प्रोसीजर यही है कि आप अगर पानी सुखाएंगे तो उस रोग का जो बढ़ने के संभावना है वो कम हो जाएगी, क्योंकि वहाँ पानी नहीं होगा, आर्द्रता नहीं होगी, ह्यूमिडिटी नहीं होगी, तो जो आपका जो फंगस है वो ज़्यादा एक्टिव नहीं हो पाएगा। सेकंड, आपको क्या करना है, कुछ हमारे किसान साथी क्या करते हैं, खेत के अंदर पानी देने की कुछ इस प्रकार की व्यवस्था कर लेते हैं कि वो शुरू के एक एकड़ के अंदर पानी देते हैं तो वही पानी दूसरे किले के अंदर, तीसरे किले के अंदर और चौथे किले के अंदर जाता है। आपको पानी देने की एक ऐसी व्यवस्था बनानी है कि आपका जो एक एकड़ है उसी के अंदर पानी जाए, उस किले का पानी दूसरे किले के अंदर नहीं जाए। अगर पहले किले के अंदर अगर आपका फंगस हो गया, आपका तना गलन की या सीट ब्लाइट की समस्या हो गई, तो वो समस्या पानी द्वारा फैलती है। अगर वही पानी अगला आपके अगले खेत के अंदर चला गया तो अगले खेत के अंदर या फिर अगले किले के अंदर आपकी जो शीत ब्लाइट की समस्या है 101 परसेंट होगी। इसलिए आप पानी देते समय इस प्रकार की व्यवस्था बनाएं कि एक एकड़ के अंदर आपका पानी रहे, वो पानी दूसरे खेत के अंदर या दूसरे किले के अंदर नहीं जाए। किसान साथियों, उसके बाद आप नाइट्रोजन का कम प्रयोग करें, उचित मात्रा में प्रयोग करें। उसके बाद अगर फिर भी आपके खेत के अंदर तनागलन की समस्या है तो आप बायर कंपनी का एंट्राकोल आता है, आप ये प्रयोग कर सकते हैं। अगर इसकी डोज की बात करें तो आपको 300 से 350 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से इसका प्रयोग करना है। इसके साथ किसान साथियों आपको चिलेटेड जिंक EDTA प्रयोग करना है 100 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से, क्योंकि जो आपका शीत ब्लाइट के कारण जो आपका तना है वो ख़राब हो गया है, गल गया है, उसकी रिपेयरिंग के लिए जो चिलेटेड जिंक है बहुत ही उपयोगी है, इसके काफ़ी अच्छे रिजल्ट हैं। उसके साथ साथ किसान साथियों आपको स्ट्रेप्टोसाइक्लिन का प्रयोग करना है 6 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से। किसान साथियों स्ट्रेप्टोसाइक्लिन के कारण जितने भी बैक्टीरिया जनित रोग हैं वो उससे समाप्त हो जाएंगे, क्योंकि जहां पर फंगस आएगा वहां पर बैक्टीरिया का आना एक सौ एक परसेंट संभाविक है। इसलिए आप इन तीनों का प्रयोग करें और एक सप्ताह के अंतराल पर इस स्प्रे को रिपीट करें। किसान साथियों आप बायर के एंट्राकोल की जगह आप किसी भी अच्छी कंपनी का थायोफेनेट मिथाइल भी प्रयोग कर सकते हैं। इसकी डोज भी 300 से 350 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से रहेगी। इसके साथ भी आपको सेम जिंक का और स्ट्रेप्टोसाइक्लिन का प्रयोग करना है। किसान साथियों अगर आपके खेत के खेत के अंदर शीत ब्लाइट की समस्या बहुत ज़्यादा है तो आप किसी भी अच्छी कंपनी का अजोक्सोस्ट्रोबिन प्लस टेबुकोनाजोल प्रयोग कर सकते हैं। अगर इसकी डोज की बात की जाए तो एक लीटर तीन एकड़ के लिए सफिशिएंट है, इसके भी काफ़ी अच्छे रिजल्ट है। इसके साथ आपको जिंक मिलाने की आवश्यकता नहीं है, इसके साथ आप केवल स्ट्रेप्टोसाइक्लिन मिलाकर प्रयोग कर सकते हैं। किसान साथियों कुछ इस प्रकार आप जो आपकी धान की फसल है उसके अंदर शीत ब्लाइट की समस्या से बड़ी आसानी से छुटकारा पा सकते हैं और एक भरपूर उत्पादन ले सकते हैं। किसान साथियों आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी। फिर भी अगर आपके मन में कोई क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। किसान साथियों आने वाली वीडियो में आपको खेतीबाड़ी से संबंधित, गार्डनिंग से संबंधित और पशुपालन से संबंधित नई नई जानकारी देते रहेंगे। तब तक बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारे चैनल पर। धन्यवाद। जय हिंद।